नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। तो ये जो सब्जेक्ट है इसकी इंग्लिश मीडियम की क्लास हो चुकी है और आज हम बात करेंगे इसके हिंदी मीडियम के सेम क्वेश्चंस की। ये वो चार से पाँच क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में बार बार आते हैं। जैसे कि सब्जेक्ट का नाम ही है समाजशास्त्रीय परंपराएं, भारतीय समाजशास्त्रीय परंपराएं। तो इसके अंदर आप देखेंगे कि जितने भी क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, दिस ऑल क्वेश्चंस आपको दिखाई देंगे इस तरीके के, जिसमें सोशोलॉजिस्ट जो होते हैं, समाजशास्त्री जो होते हैं, उनके विचारों की बात यहाँ पर की जाएगी। जितने भी समाजशास्त्री होते हैं उन्होंने किसी भी कॉन्सेप्ट के बारे में अपने क्या विचार दिए हैं उनकी बात यहाँ पर होगी, उनके विचारों की बात यहाँ पर क्या होगी, की जाएगी। क्या आपको इतनी बात याद रहेगी? आप कहेंगे डन सर। जैसे पहला क्वेश्चन देखिए आप, धुरिये, धुरिये का नाम एक प्रसिद्ध समाजशास्त्री के रूप में आता है और धुरिये ने किसके बारे में बताया? जाति के बारे में बताया। तो देखते हैं उन्होंने जाति के बारे में क्या कहा है ना। जी एस धुरिये भारत के प्रसिद्ध समाजशास्त्री हुए हैं। इन्होंने जाति को समझने के लिए एक महत्वपूर्ण ढांचा तैयार किया। इन्होंने ये कहा, उनकी प्रमुख अवधारणाओं में उन्होंने कहा जाति जो है एक बहुआयामी सामाजिक समूह होता है। इन्होंने जाति को क्या कहा? जाति एक सामाजिक समूह है जो अपना आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक विकास करने के लिए आपस में एकजुटता में रहती है और आप कह सकते हैं एकता बनाए रखती है। पहली बात इन्होंने क्या की धुरिया ने कि जाति जो है अपने आप में एक सामाजिक समूह है। सामाजिक समूह मतलब जाति जो केवल जन्म पर आधारित होती है, है ना। सामाजिक समूह क्यों बन गया ये? केवल जन्म पर आधारित तो होती है, लेकिन इसके साथ साथ सामाजिक, आर्थिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक कारक भी इससे जुड़े होते हैं। आप देखेंगे एक जाति के लोग सामान्यतः एक धर्म से मिलेंगे आपको, एक समाज में रहते हुए, और स्पेशली आप देखेंगे एक जैसी आर्थिक क्रिया करते हुए मिलेंगे। हालाँकि आज के समय में तो ऐसा नहीं है, पर एक समय था जब जाति किसी न किसी काम पर आधारित होती थी। अब मान लीजिए सुनार है तो सोने के काम करते मिलते थे, लोहार है तो लोहे का काम करते मिलते थे, कुम्हार है तो बर्तन बना-, बनाते मिलते थे। पर अब चीजें बहुत सी चेंज हो चुकी हैं, अब ऐसा नहीं है। जाति व्यवस्था का पदानुक्रमिक है। जाति व्यवस्था क्या है? पदानुक्रमिक। पदानुक्रमिक मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक पद दिए हुए हैं। जैसे आपको पता है जाति में सबसे ऊपर ब्राह्मण हो गए, ब्राह्मण के बाद क्षत्रिय हो गए आपके, क्षत्रिय के बाद वैश्य हो गए, और वैश्य के बाद आपके क्या हो गए? शूद्र हो गए। तो इस तरीके से एक पदानुक्रम वर्ण व्यवस्था में बना हुआ था जातियों का, और उसी के बेस पर जाति क्या थी? डिवाइडेड की गई थी। तो it mean there are so many levels in the caste system of Indian society. जाति अंतरजातीय विवाह और आप कह सकते हैं बहुजन प्रतिबंधों द्वारा बनाए रखी जाती हैं। मतलब धुरिये का मानना यह था कि जातियाँ अंतरजातीय विवाह और बहुजन प्रतिबंधों जैसे नियमों द्वारा बनाए रखी जाती हैं। ये नियम विभिन्न जातियों के बीच सामाजिक दूरी बनाए रखते हैं। आपको पता ही है हर जाति का अपना एक विशेष प्रकार का भोजन होता है, है ना, जिसे वो अपने जातीय भोजन माने जाते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा इंडियन सोसाइटी में आज भी इंटरकास्ट मैरिज अलाउड नहीं है। इसके कारण दोनों जातियां सेपरेट रहती हैं। कभी भी कुम्हार की लड़की आप कह सकते हैं किसी और दूसरी जाति, मान लीजिए लोहार के लड़के के साथ उसका विवाह नहीं किया जाता, इसलिए दोनों जातियों का भी मिश्रण हो ही नहीं पाता। और ये एक गलत व्यवस्था भी है, कहीं ना कहीं ये समाज को क्या करती है, आपस में घुलने मिलने से रोकती है। हालाँकि कुछ स्टेट में आज के समय में इंटरकास्ट मैरिज को मोटिवेट करने के लिए सरकार ने भी कदम उठाए हैं, लेकिन आज भी दो जातियों को सेपरेट बनाए रखने में अगर भूमिका है तो इंटरकास्ट मैरिज ना होने देना, है ना। जाति के जाति के बाहर विवाह होने नहीं दिया जाता। हमारे देश की व्यवस्था यह है, गोत्र से बाहर विवाह होता है और जाति के अंदर ही विवाह किया जाता है। जाति गतिशील है। जाति क्या है दोस्तों? गतिशील है। धुरिया ने यह स्वीकार किया कि जाति गतिशील है, समय के साथ क्या रहती है? बदलती रहती है। आप ही देख लीजिए जिस तरह का काम जाति में पहले जमाने में होता था, क्या आज भी होता है? आप कहेंगे नहीं सर। पहले ऐसा होता था, मान लीजिए जाति कुम्हार है तो उसका काम होगा बर्तन बनाना, लेकिन आज आप देखेंगे अगर कुम्हार जाति है तो हो सकता है बड़े आईएएस ऑफिसर तक भी वो पहुंचे, है ना। एक समय था जब दलित समुदाय, दलित जाति को क्या नहीं किया जाता था, आप कह सकते हैं सिवाय शोषण के उनके साथ और कोई भी विकासात्मक कार्य नहीं होता था। पर आज आप देखेंगे एसटी ही क्यों ना हो, मीणा जनजाति ही क्यों ना हो, बड़े से बड़े आईएएस पद तक आपको देखने के लिए वो मिलेंगे। इट मीन्स जाति का स्ट्रक्चर अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो ये थे धुरिया के विचार। धुरिया जो कि एक समाजशास्त्री हैं, उन्होंने जाति के बारे में जो कुछ कहा मैंने आपको यहाँ पर बिल्कुल सरल शब्दों में समझाने की कोशिश की है। क्लियर? आगे चलते हैं। इसके बाद भारत में जाति नातेदारी व्यवस्था को कैसे प्रभावित कर रही है। अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि जाति जो है वो रिलेशंस पर क्या कर रही है, इफेक्ट डाल रही है, डाल रही है नहीं डाल रही है। मान लीजिए आपका कोई बहुत परम मित्र है लेकिन वो दूसरी जाति का है, है ना। अब अगर लड़के लड़के हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पर मान लीजिए आपका कोई परम मित्र इस सिमिलर लाइक प्रेमिका है और वो दूसरी जाति की है, तो क्या आपका विवाह हो पाएगा? आप कहेंगे नहीं सर। ऐसी कंडीशन में अंतरजातीय विवाह ना होने देने से क्या होता है, व्यक्ति की जो नातेदारी है वो बिगड़ती है, आपकी रिलेशनशिप एक वक्त के बाद टूट जाएगी। तो यही है जाति का नातेदारी व्यवस्था पर प्रभाव। पहला है विवाह। पहला ही टॉपिक क्या है? विवाह। अंतरजातीय विवाह भारत में पूरी तरीके से प्रतिबंधित कर दिए गए हैं। इससे होता क्या है, लोगों के जो रिलेशन है वो क्या होते हैं, बिगड़ जाते हैं। आपने देखा होगा कई जातियों में क्या होता है, गोत्र विवाह नियमों को निर्धारित किया जाता है जिसके अनुसार एक ही गोत्र के सदस्य विवाह नहीं कर सकते, इसलिए कई बार जाति के अंदर भी फूट पड़ जाती है। आप देखिए एक ही जाति में बहुत सारे गोत्र हमारे देश में बनाए गए हैं और गोत्र से बाहर ही विवाह किया जाता है। एक गोत्र में क्या हो जाते हैं, भाई बहन हो जाते हैं। पति पत्नी यदि आपको बनना है जाति के अंदर तो गोत्र से बाहर विवाह करना पड़ेगा और जाति के अंदर विवाह करना पड़ेगा। पारिवारिक संरचना, संयुक्त परिवार देख लीजिए। संयुक्त परिवार किस तरीके से, जाति व्यवस्था संयुक्त परिवार प्रणाली को मजबूत करती है, जहां कई पीढ़ियां एक ही घर में रहती हैं। पितृसत्ता जाति व्यवस्था में आज भी आपको पता है पुरुष प्रधान समाज की बात होती है, पुरुष को ही क्या किया जाता है, आप कह सकते हैं घर का प्रमुख माना जाता है। ऐसी ढेर सारी जातियां भारत में हैं जहां पर महिलाओं को आज भी आप कह सकते हैं केवल और केवल घर में चार दीवारियों में रहने का अधिकार है और पुरुष प्रधान समाज उन जातियों में आज भी मौजूद है। वी कैन से दोज आप कह सकते हैं कास्ट आर अनएजुकेटेड, वो अभी भी पूरी तरीके से शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाई हैं। जाति आधारित व्यवसाय, आप देखेंगे जाति आधारित व्यवसाय क्या करते हैं, नातेदारी व्यवस्था को प्रभावित करते ही हैं। हर किसी जाति का अपना एक पारंपरिक व्यवसाय होता है। हम कई बार केवल जाति पूछ के उसके व्यवसाय का अंदाजा भी लगा लेते हैं, है ना। सामाजिक गतिशीलता में बाधा, आज भी हम जाति के स्वरूप को बदलने नहीं देते। क्या आज भी हम इस चीज को एक्सेप्ट करते हैं कि हम इंटरकास्ट मैरिज को एक्सेप्ट करेंगे? नहीं। हम खुद अगर एक्सेप्ट कर लेते हैं तो हम समाज के बारे में सोचते हैं। और याद रखना, जब हम जब हम ये सोचेंगे कि चार लोग क्या सोचेंगे तो फिर चार लोग क्या ही सोचेंगे। तो आपको ये चीज़ नहीं सोचनी है कि चार लोग क्या सोचेंगे, वो काम उन चार लोगों का है सोचने का, तो उन्हें सोचने दीजिए।
दैट इज कंडीशन. सामाजिक बहिष्कार, आपको पता है आज भी जाति आधारित भेदभाव होता है। सामान्यतः ऊंची जाति के लोग क्या करते हैं, आपको पता जाति तो जन्म पर आधारित होती है। अब जन्म पर आधारित व्यवस्था से तो आप कह सकते हैं कर्ण जैसे महात्मा नहीं बच पाए, तो एक आम इंसान की क्या ही आप कल्पना करेंगे। निचली जाति के लोग सामाजिक बहिष्कार और असमानता का सामना करते हैं, क्योंकि ऊंची जाति के लोग आज भी उनके साथ समानता भरा व्यवहार नहीं करते। क्या आप कहेंगे ये बात समझ में आई आपको? डन। जाति आधारित भेदभाव सामाजिक तनाव और अशांति का कारण बनता है, और बिल्कुल सही बात है। जब निचली जातियां कब तक दबेंगी, कभी तो आप संघर्ष पे उतरेंगी, वो कभी तो अशांति फैलाएंगी, बिल्कुल सही बात है। जाति आधारित राजनीति, और यही कारण है हमारे देश में आज भी वोट जाति के ऊपर मानी जा, मांगी जाती हैं। अगर मान लीजिए कोई नेता किसी विशेष जाति से है तो ये एक्सपेक्ट करके चलता है कि मेरी जाति का प्रत्येक सदस्य मुझे ही वोट देगा, भले ही मैं किसी भी प्रकार का मक्कार नेता क्यों ना हो। अल्पसंख्यक जातियों का अप्रतिनिधित्व, अल्पसंख्यक जातियों का अप्रतिनिधित्व का मतलब क्या है? अब मान लीजिए कोई जाति संख्या में बहुत कम है किसी क्षेत्र में, तो वो चाहे सारे लोग भी वोट डाल लें, क्या वो किसी नेता को जिता पाएंगे? आप कहेंगे नहीं सर। तो अपना नेता बनाने के लिए बहुमत तो चाहिए होती है, नहीं चाहिए होती, लेकिन जब वो पहले से अल्पसंख्यक है वो जाति, तो वो अपना नेता कभी बना ही नहीं पाएगी, उसका प्रतिनिधित्व कभी भी कायम हो ही नहीं पाएगा। इसलिए कहा जाता है अल्पसंख्यक जातियों का अप्रतिनिधित्व। क्लियर? चलिए, एन के बोस के समाज के अध्ययन के लिए पद्धति और दृष्टिकोण की चर्चा कीजिए। एन के बोस ने समाज के अध्ययन के बारे में कौन-कौन से दृष्टिकोण दिए हैं? देखिए एन के बोस यानी निर्मल कुमार बोस, है ना, बीसवीं शताब्दी के भारतीय मानव विज्ञानी है, एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं। इन्होंने क्या किया है, समाज का गहन अध्ययन किया, समाजशास्त्र, मानव विज्ञान और इतिहास के क्षेत्र में बहुत बड़ा इन्होंने योगदान दिया। इन्होंने कितने दृष्टिकोण दिए हैं? टोटल पांच दृष्टिकोण दिए हैं। सबको मैं ब्रीफ में आपको समझाऊंगा एन के बोस के पांच दृष्टिकोण। देखिए, पहला है बहुविधाई दृष्टिकोण। बोस ने विभिन्न सामाजिक विज्ञानों, समाजशास्त्र, मानव विज्ञान, इतिहास और अर्थशास्त्र सभी को क्या किया, अपनाया। उनका मानना था कि समाज को समझने के लिए आपको सभी दृष्टिकोणों को मानना पड़ेगा। अब आप समाज को समझना चाहते हैं तो केवल समाज का अध्ययन काफी नहीं है, इकोनॉमिक्स, उसका इतिहास समाज का, उसका मानव विज्ञान, सब कुछ आपको समझना पड़ेगा। क्षेत्रीय अध्ययन में उन्होंने ये कहा कि जब तक आप समाज को नहीं समझ सकते, जब तक आप खुद अनुसंधान नहीं करेंगे, जब तक आप खुद क्षेत्र में उतरकर क्या नहीं करेंगे, रिसर्च नहीं करेंगे, तो दैट इज रिसर्च मेथड. ऐतिहासिक संदर्भ, एन के बोस कहते हैं कि किसी भी समाज को समझने के लिए हमें उसके इतिहास को जानना पड़ेगा, क्योंकि इतिहास से ही वर्तमान की उत्पत्ति हुई है। जिस व्यक्ति के इतिहास का हमें पता चल जाता है तो उसके वर्तमान को हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तुलनात्मक विश्लेषण, तुलनात्मक विश्लेषण एन के बोस कहते हैं कि अलग-अलग समाज, अलग-अलग संस्कृति के बीच में क्या किया जाना चाहिए, तुलनात्मक अध्ययन किया जाना चाहिए। इससे क्या होता है, हमें अपने समाज की कमियों का पता चलता है और हम उन कमियों को धीरे-धीरे क्या कर पाते हैं, इंप्रूव भी कर पाते हैं। व्यवहारिक दृष्टिकोण पे एन के बोस ये कहते हैं कि मानव विज्ञान का उपयोग सामाजिक समस्याओं को हल करने में किया जाना चाहिए, ना कि उसको केवल पढ़ के छोड़ देना। इट मीन्स जब तक कोई सब्जेक्ट हमारे डेली लाइफ में हमारे काम ही नहीं आ रहा, तब तक उस सब्जेक्ट का कोई भी यूज नहीं है। यही है व्यवहारिक दृष्टिकोण।
क्लियर? भारत में जनजातियों की पहचान के मुद्दों पर एल्विन का योगदान बताइए। आपको पता है आज भी जो भारत के ट्राइबल पीपल हैं वो अपनी पहचान के लिए क्या करते रहते हैं, संघर्ष करते रहते हैं। भले ही संविधान में एसटी को क्या दे दिया गया है, विशेष प्रावधान के तहत सुरक्षण, संरक्षण और सुरक्षा दी गई है, लेकिन क्या वास्तव में आज भी उनकी सुरक्षा तक पहुंचे? आप कहेंगे नहीं सर, ऐसा नहीं है। तो दिक्कत कहाँ आ रही है? वेरियर एल्विन जो है, जिन्हें आप कह सकते हैं वेरियर एल्विन के नाम से भी जाना जाता है, जनजातीय समुदायों पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। ब्रिटिश मानव विज्ञानी हैं, आप कह सकते हैं ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं। ठीक, इन्होंने क्या कहा, जनजातीय संस्कृतियों का दस्तावेजीकरण। एल्विन ने कई जनजातीय समूहों का गहन अध्ययन किया, उनकी भाषाओं को, उनकी परंपराओं को, सामाजिक संगठन और विश्वासों को समझा और उसके बाद उन्होंने क्या किया, फिर उसका दस्तावेज, दस्तावेजीकरण किया। मतलब जो कुछ उन्होंने उनके बारे में पाया, पूरी रिसर्च को एक जगह एक दस्तावेज में नोट किया। ये सबसे बड़ा योगदान उनका था। दूसरा, जनजातीय अधिकारों की वकालत। और जब वो समझ चुके थे कि इन लोगों के साथ बहुत कुछ क्या हो रहा है, बुरा हो रहा है, तो उन्होंने जनजातीय लोगों के लिए क्या किया, अधिकारों की मांग करनी शुरू की, उनके लिए स्ट्रगल करना शुरू किया। और छठी अनुसूची का निर्माण, एल्विन ने भारत के संविधान में छठी अनुसूची के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह अनुसूची कुछ क्षेत्रों में जनजातीय समुदायों की स्वायत्तता प्रदान करने और उनकी संस्कृति को बनाए रखने के लिए। आपने पढ़ी होगी संविधान के छठी अनुसूची जो बात करती है भारत में जनजातीय और आदिवासी क्षेत्रों के संरक्षण की। यह अनुसूची ये कहती है कि भारत में रहने वाली प्रत्येक जनजाति को अपनी संस्कृति, भाषा और अपना आप कह सकते हैं अपनी सभ्यता को बनाए रखने का अधिकार है, उसकी सुरक्षा करने का, उसका संरक्षण करने का प्रत्येक जाति को क्या है, अधिकार है। मुझे नहीं लगता यहाँ तक कोई भी परेशानी आपको हुई होगी। साथ साथ वो कहते हैं कि जनजातियों के बारे में स्कूल कॉलेज में पढ़ाया जाना चाहिए ताकि उनके बारे में क्या हो, लोगों की सोच बदले। इसके लिए संस्थानों और विश्वविद्यालयों में जनजातीय अध्ययन के विभाग भी बनाए जाने चाहिए, डिपार्टमेंट ऑफ ट्राइबल स्टडीज, ताकि ट्राइबल लोगों के बारे में जब तक लोग जानेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तब तक उनके लिए सोचेंगे भी नहीं। जनजातीय साहित्य अनुवाद, जो भी जनजातियों के बारे में साहित्य लिखा गया है उसे अलग-अलग भाषाओं में क्या किया जाना चाहिए, ट्रांसलेट किया जाना चाहिए, वो भी बेहतर ढंग से, ताकि लोग जनजातीय संस्कृति को और उनके दृष्टिकोणों को समझ सकें। भाई मान लीजिए किसी ऑथर ने कोई जनजातीय दृष्टिकोण के ऊपर कोई किताब लिखी है, अब अगर उस किताब को ट्रांसलेट अलग-अलग भाषाओं में किया जाएगा और डिफरेंट टाइप्स ऑफ आप कह सकते हैं पीपल उसको पढ़ेंगे, तभी तो जाके कल्चरल डाइवर्सिटी को हम समझ पाएंगे और जनजातीय लोगों को अपना मान पाएंगे। क्या इतनी बात आप सभी को समझ में आई? आप कहेंगे सर यहां तक हमें कोई भी परेशानी नहीं है। क्लियर? चलिए लास्ट क्वेश्चन जो आपको पेपर में दिखाई देगा कल के, ग्रामीण अर्थव्यवस्था और समाज पर रामकृष्ण मुखर्जी के विचार, है ना। इनको मुखर्जी कर लेना, मुखर्जी मत कर देना, मुखर्जी, ठीक है। रामकृष्ण मुखर्जी के क्या है विचार है, मुकर तो हम जाएंगे ही, मुखर्जी को हटा दो, रामकृष्ण याद रखना। रामकृष्ण जी ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था और समाज के बारे में बहुत कुछ कहा था। उनका मुख्य ध्यान गांव में होने वाले सामाजिक आर्थिक सुधार पर था। वो चाहते थे ग्रामीण इलाकों में समाज सुधरे और वहां पर आर्थिक सुधार भी हो। वो चाहते थे ग्रामीण समुदाय के जीवन को क्या हो, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़े। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि ग्रामीण विकास में स्वयंसेवी सामुदायिक संस्थाएं होनी चाहिए। स्वयंसेवी सामुदायिक संस्थाएं मतलब आपने देखा होगा जितनी भी एनजीओज होती हैं वो केवल शहरी इलाकों में क्यों बनाई जाएं, जबकि उनकी ज्यादातर आवश्यकता ग्रामीण इलाकों में जहां सुविधाओं की कमी है।
तो ये रामकृष्ण जी का विचार था। उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि स्थानीय स्तर पर समुदाय को स्वयं आर्थिक उत्कृष्टता और समृद्धि की दिशा में बढ़ाया जाना चाहिए। जिन लोगों को पता ही नहीं है देश की ग्रोथ कैसे हो सकती है, क्या वो छोटे-छोटे कार्यों करके देश की ग्रोथ में, बड़ी ग्रोथ में भूमिका निभा सकते हैं, तो उन लोगों को बताया जाना चाहिए, ग्रामीण लोगों को, कि आप खेतों में भले ही काम कर रहे हैं लेकिन डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप देश के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं। उनका यह भी दृष्टिकोण था कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था को स्वावलंबी बनाया जाए, सेल्फ डिपेंडेंट बनाया जाए और गांव में प्रत्येक प्रकार की सुविधा क्या होनी चाहिए, मुहैया कराई जानी चाहिए। क्या ये बात समझ में आई आपको? आप कहेंगे यस सर, इतनी बात हमें अच्छे से समझ में आ गई। इसके अलावा इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि समाज के दृष्टिकोण को रामकृष्ण मुखर्जी, रामकृष्ण मुखर्जी ने गांवीय समुदाय के सामाजिक संगठन, स्वास्थ्य और शिक्षा और जल संसाधन, गांव में यही तो चार चीजें नहीं होती, अच्छे organisation, health facility, education facility और कहेंगे वाटर फैसिलिटी, अगर ये गांव में होंगी तो गांव विकास करेंगे। समुदाय को सामाजिक संगठन में मजबूती देना और सभी को क्या करना, आप कह सकते हैं संसाधनों तक पहुंच बनाना। साथ साथ इन्होंने ये कहा कि यदि देश का विकास चाहिए, ग्रामीण भारत की क्या करना, विकास करना है, तो गांव को आगे बढ़ाना पड़ेगा और तभी उनकी संभावनाएं विकास की क्या हो सकती हैं, बढ़ सकती हैं। तो ये थे रामकृष्ण मूर्ति जी के विचार, किस पर? भारतीय ग्रामीण व्यवस्था पर विचार। तो यहाँ पर ये टॉप फाइव क्वेश्चन मैंने आपको कराई, एग्जाम में कल छपेंगे आपके। साथ साथ इसकी इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम की क्लास हो चुकी है, आप जाके देखिए। इंग्लिश मीडियम की क्लास अजय सर ने आपके लिए थी और ये हिंदी मीडियम की क्लास है और इसके क्वेश्चन पेपर सेशन हम पहले ही करा चुके हैं। तो उम्मीद है आपको क्लास समझ में आई होगी, मजा आया होगा इस क्लास में। तो आप चैनल से जुड़िए। धन्यवाद दोस्तों।